है दोस्तों आज इस वीडियो में सभी कि Android फॉन की खास चीज की बारे में बताऊंगा वो खास चीज यह है कि आप अपने Android फॉन और फॉरडिंग एक कोड की जरिये कर सकते हो हां दोस्ते कोड की जरिये अपनी सारे कॉलक है दूसरे नमबर को भी फॉरड कर सकते हो मान लीज यह दोस्त आपने कोई ऐसे जागा में आपनी फॉन फोर नेटवर्क नहीं है या कि आपने आपकी फॉन पर वेटरी लू हो गया है अपनी कॉल को एक दूसरी नबर पर फोरड करना चाहते हो तो आपकी फॉन पर सेटिंग में जाके डूनरी हो मिल नहीं रहा तो इसे में यह आपने कोड़ को साथ देगा जोस्तों यह सारी कोल को एक दूसरी नंबर को फोरड कर देगा यह कोड़ साइध सब्सक्राइब पता नहीं होगा अगर आप इस नहां चाहते हैं और केसी तक क्या सा काम करता है तो आप यह व्यांस तक देखते रहिए और शिखते रहिए न म समस्कार दोस्तों मेरा नाम है उत्तम आप दख रहेए माई रॉक टिप्स चलिए स्वरू करते हैं दोस्तों इसके लिए पहले हम सभी को फॉन की डाइलर में जाना होगा और उसके बाद यहां डाइल करना होगा तो स्टार स्टार सिक्स टू स्टार और यहां पर उसी नमबर देना होगा जिसी नमबर को आप फोरर करने चाहते हो तो यहां पर मैं सिंपल लिया एक दूसरे नमबर देता हूं मेज़िस्ट आगया है कि कॉल फोरडिंग रेजिस्टेशन वास्थ सय महस्पूल्ली तो यहाँ पर द्यान से याद रखिए कि मैं जिस कोड़ टाइप किया When को exactly आप सब्सक्राइब करना है और इसी नंबर को फोरर करने चाहते हो उसी नंबर वहाँ पर डालना है बस उसके बाद आपकी सारे कॉल्स उसी नंबर को फोरर हो जाएगा और अगर चाहते तो किसे इसको stop किया जाए तो यहां पर मैं और एक दूसरा कोड बता देता हूं ज क्या होगा कि हमारी कॉल्ड जो होगा तो यहां पर देखे मेसेज आगया है कॉल फोररड इडिंग सब्सक्राइब कि अब सब्सक्राइब करेंगा और उसके नंबर पर ट्रांसपर नहीं होगा तो यह कौड कुछ इसे तरह काम करता है दूस्तों पहले क्या हथता था? कि आप अपने Android phone के call setting में जाते थे और उसके बाद call for Hoarding option की click करके number डाल देते थे आपकि जो सारे call अपनी number पर जो सारी call आया था और दूसरी number पर transpor हो जाता था लिकिन यहां है कि आपकी c-また call ड stomach का नंबर डालना है और लास्ट में होज डालना है उसके बार डाल कर देना है आपकी जो सारी कॉल उसी नंबर पर ट्रांस्पर हो जाएगा तो दोस्ते मुझे उमाएध है कि वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर कुछ प्रॉल्लें है तो भीमें ने जाएप की क्श और क्रिक कीजिऑ अगर आप सब्सक्राइब करने के बाद राइट साइड में घंटी का आइकन आएगा वहां पर क्लिक कीजिएगा क्योंकि हम कभी यूट्यूप नियू वीडियो अपलोग करेंगे तो आपके कुछ यल्प हो पाएगा तो आज के वीडियो में एतना ही थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो बाइ